Hello friends, welcome back to my channel. मैं संजीता। आज हम बनाएँगे Matar dane और aloo ki chaat। और चलिए देखते हैं इसके लिए क्या क्या इंग्रेडिएंट्स चाहिए और कैसे बनाते हैं। मैं Matar dane को चार घंटे के लिए भिगो के रख दी थी। उसके बाद इसे अच्छी तरह धो लेंगे और कुकर पे चढ़ा लेंगे। और अच्छे मटर है तो एक सीटी लगभग पास में हो जाता है एक सीटी में। और इसमें छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लेंगे आलू को और इससे सीटी आने देंगे, एक सीटी आने देंगे। और, और थोड़ा बॉयल होने के लिए आप चाहेंगे तो और एक सीटी आने देंगे। उसके बाद ये हो चुका है, आलू और Matar dane बॉयल हो चुके हैं। और खट्टी मीठी चटनी के लिए थोड़ा सा इमली लेंगे और थोड़ा सा गरम गुनगुना पानी डाल लेंगे। उसके बाद इसे भिगो के रख लेंगे। आप चाहें तो पहले से भी करके रख सकते हैं। और इसका पल्प निकाल के थोड़ा सा हींग और नमक और चीनी थोड़ा सा ज़्यादा, खट्टी मीठी के लिए चीनी ज़्यादा चाहिए। और इससे डाल के अच्छी तरह मिला लेंगे और साइड में रख लेंगे। चलिए फटाफट बनाते हैं। और एक कढ़ाई में गरम होने के बाद तेल डालेंगे। तेल गरम होने के बाद जीरा सरसों डाल के क्रैकल होने देंगे। उसके बाद प्याज डालेंगे। प्याज को भूनेंगे ब्राउन होने तक। उसके बाद टमाटर, दो टमाटर, तीन टमाटर आप डाल सकते हैं। उसके बाद थोड़ा सा हल्दी पाउडर और लाल मिर्च पाउडर भी डालेंगे। आप पहले से ही बॉयल में जो चन Matar dane और आलू में डाले हैं तो नमक यहाँ पे थोड़ा सा कम डाल सकते हैं। और यहाँ पे गरम मसाला पाउडर, आप चिकन मसाला जो भी मसाला चाहें तो डाल सकते हैं। और ये है कसूरी मेथी। इससे अच्छी तरह भूनेंगे तब तक टमाटर मैश ना हो जाए, अच्छी तरह गल ना जाए। और उसके बाद थोड़ा जो पानी Matar dane और आलू थे उस उसे सभी डाल लेंगे। उसके बाद नमक आप स्वाद अनुसार डालेंगे, पहले से डालें तो कम डालेंगे। उबाल आने देंगे। उसके बाद धनिया के पत्ते गार्निश करके हम गैस को ऑफ़ कर लेंगे। उसके बाद थोड़ा सा थोड़ा सा Matar dane और aloo की सब्जी को एक प्लेट में डालेंगे और थोड़ा सा नमकीन डालेंगे। जो भी नमकीन है आप पापड़ी भी डाल सकते हैं। और मैं थोड़ा सा यहाँ पे मूंगफली भी डाल रही हूँ। और उसके बाद खट्टी मीठी चटनी भी इसमें डाल लेंगे और एक एक करके इसमें डालेंगे। और थोड़ा सा दही भी है, दही भी डालेंगे और थोड़ा सा ऊपर में प्याज डालेंगे।
आप जैसे चाहें, ये थोड़ा सेव भुजिया है, इसे भी अच्छी तरह ऊपर में डालेंगे। उसके ऊपर फिर से खट्टी मीठी चटनी और ये चाट मसाला है, चाट मसाले को भी डाल के ऊपर में डालेंगे और थोड़ा सा धनिया के पत्ते डालेंगे। यहाँ पे मैं लेमन का जेस्ट डाल रही हूँ, आप चाहें तो इसे स्किप भी कर सकते हैं, आम का अदरक भी डाल सकते हैं। और ये है हरी मिर्च, ये भी स्किप कर सकते हैं बच्चों के लिए। और ये हो गया है आपका चाट, आप जैसे चाहें इसे बना सकते हैं। और फ्रेंड्स, मेरे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए यूट्यूब में और फेसबुक पेज में फॉलो कीजिए। Thank you so much for watching.